उद्धव ठाकरे, शरद पवार, केजरीवाल के बाद अब BJP का अगला टारगेट लालू। लालू से पंगा लेकर BJP ने अपनी सियासत के साथ ले ली आफत मोल। लालू की राजनीति को गिरफ्त में लेने का प्रयास, लालू की बेटियों को हुआ आभास तो पूरी तरह से संभाल लिया मोर्चा। तेजस्वी कह रहे हम न झुकेंगे, खेला तो जरूर करेंगे। तेजस्वी के बहनों ने कहना शुरू किया, शेर अकेला है लेकिन कमजोर नहीं है। घायल को राजनीति में सिर्फ घायल कर कर नहीं छोड़ा जाता, बल्कि उसे पूरी तरह से खत्म करने का प्रयास होता है। ऐसा महाराष्ट्र में हुआ, ऐसा दिल्ली में हुआ और अब बिहार में हो रहा। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे और शरद पवार की पार्टी में कैसे दो फाड़ हुआ, ये किसी से छिपा नहीं। आम आदमी पार्टी के साथ दिल्ली में क्या हुआ सबके सामने है। केजरीवाल के खास को जेल में बंद कर कैसे उनकी राजनीति को मरोड़ने का प्रयास हुआ और आपकी राजनीति इस वक्त कहाँ ठहरती है, ये सबके सामने है। अब बिहार में BJP ने अपनी ताकत की नुमाइश की, एक बार फिर नीतीश कुमार को अपने पाले में लाने में कामयाबी हासिल की। यहां तक तो ठीक है, लेकिन इसके बाद आर जे डी चीफ Lalu Yadav और उनके परिवार के साथ जो हो रहा, BJP भले भ्रम में जिए, लेकिन बिहार की राजनीति में एक नई कहानी बनने वाली है, जिसमें BJP एक विलन की तरह दिखने जा रही है। यह हम क्यों कह रहे हैं, इस रिपोर्ट को आखिर तक देखिए, समझ जाएंगे। क्या इत्तेफाक है, इधर बिहार में सरकार बदली, उधर आर जे डी चीफ Lalu Yadav को ई डी से बुलावा आ गया। ई डी के इस कदम पर लालू की दो बेटियां आक्रामक हैं। अपने छोटे भाई tejashwi yadav की राजनीति का खुलकर साथ देने के लिए मोर्चा संभाल लिया। तेजस्वी ने तो पहले ही कह दिया, हम नहीं झुकेंगे, खेला कर कर रहेंगे। दरअसल आर जे डी प्रमुख लालू प्रसाद यादव कथित जमीन के बदले नौकरी घोटाला मामले में पूछताछ के लिए पटना में मौजूद ई डी कार्यालय आए। इस दौरान Lalu Yadav के साथ उनकी बड़ी बेटी Misa Bharti भी मौजूद रही। मीसा कहती हैं, कोई केंद्रीय जांच एजेंसी हमारे परिवार के किसी सदस्य को पूछताछ के लिए बुलाती है तो हम वहां जाते हैं और उनके साथ सहयोग करते हैं और उनके सवालों का जवाब भी देते हैं। उनकी स्वास्थ्य स्थिति के कारण उनके लिए अकेले जाना मुश्किल है। यही कारण है कि जब भी वो कहीं जाते हैं तो किसी को उनके साथ जाना पड़ता है। इधर सिंगापुर में रह रही लालू प्रसाद की बेटी Rohini Acharya ने दावा किया कि उनकी बहन भारती के बार बार अनुरोध के बाद भी ई डी अधिकारियों ने आर जे डी प्रमुख के किसी भी सहायक को केंद्रीय एजेंसी के कार्यालय में प्रवेश करने और उनके साथ जाने की अनुमति नहीं दी। Rohini Acharya ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर पोस्ट कर कहा, सबको पता है पापा की हालात, बिना सहारे चल नहीं सकते, फिर भी ई डी के अधिकारियों ने किसी भी सहायक को अपने कार्यालय में प्रवेश करने और उनके साथ जाने की अनुमति नहीं दी। अनुरोध करने के बाद भी बहन मीसा या उनके सहायक को नहीं जाने दिया। कृपया आप लोग मेरी मदद करें। Rohini Acharya यही नहीं रुकी, उन्होंने आक्रामक रुख अख्तियार करते हुए एक पोस्ट किया और लिखा, मेरे पापा को खरोच भी आई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अगर मेरे पापा को आज कुछ भी हुआ तो इसके जिम्मेदार क्रिकेट के साथ साथ सी बी आई और ई डी होंगे। शेर अकेला है, कमजोर नहीं। साफ है, Lalu Yadav की बेटियों ने भाई tejashwi yadav का साथ देने के लिए अब मोदी नीतीश के खिलाफ मोर्चा संभाल लिया। लेकिन उससे आगे बात यह है, जिस अंदाज में Lalu Yadav और उनके परिवार को निशाने पर लिया जा रहा है, उससे बिहार के लोगों में tejashwi yadav के प्रति सहानुभूति बढ़ रही, जो बिहार में BJP की राजनीति के लिए एक अलर्ट है। ऐसा ना हो जिस मकसद से उन्होंने नीतीश कुमार को अपने साथ लिया हो, वही मकसद BJP के खिलाफ ना चला जाए। संभावना तो यही बन रही है।